Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ की worksheet नंबर उन्नासी। आज की worksheet Class 9 की पाठ पाँच प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी से है और इसका हम पुनरीक्षण का पहला कार्यपत्रक कर रहे हैं। विषय है सामाजिक विज्ञान भूगोल। तो बच्चों, आज की worksheet में हम सबसे पहले एक से पाँच तक लघु उत्तर वाले प्रश्नों को करेंगे, जिसका उत्तर एक शब्द या अधिकतम तीस शब्द में हो सकता है। और उसके बाद प्रश्न छः जो है, इसमें दिए गए अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। और फिर सात, आठ, नौ, दस दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं। तो चलिए सबसे पहले हम प्रश्न छः के अनुच्छेद को पढ़ लेते हैं, उसके बाद सारे प्रश्नों के उत्तर हम एक साथ ही करेंगे। वनस्पति की भांति ही भारत विभिन्न प्रकार की प्राणी संपत्ति में भी धनी है। मतलब भारत में वनस्पतियां तो हैं, पेड़ पौधे तो हैं, लेकिन प्राणी में भी भारत धनी है। प्राणियों की संख्या भी अच्छी खासी यहाँ पर है। यहाँ जीवों की लगभग नब्बे हजार प्रजातियां मिलती हैं। देश में लगभग दो हजार से अधिक पक्षियों की प्रजातियां पाई जाती हैं। यह कुल विश्व का तेरह प्रतिशत है। मतलब कि पूरे विश्व में जितनी पक्षियां पाई जाती हैं उसकी लगभग तेरह प्रतिशत पक्षियां भारत में भी पाई जाती हैं। यहाँ मछलियों की दो हज़ार पाँच सौ छियालीस प्रजातियां हैं जो विश्व के लगभग बारह प्रतिशत हैं। भारत में विश्व के पाँच से आठ प्रतिशत तक उभयचरी, उभयचरी का मतलब होता है जो जल और थल जो दोनों पर रहते हैं, सरीसृप मतलब रेंगने वाले तथा स्तनधारी जीव भी पाए जाते हैं। तो ये अनुच्छेद है और इस अनुच्छेद पर आधारित यहाँ चार प्रश्न दिए गए हैं। तो इन सभी प्रश्नों को हम आंसर शीट में एक साथ करेंगे। तो चलिए चलते हैं आंसर शीट पर और एक एक प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। प्रश्न एक है, देशज और विदेशज वनस्पति में क्या अंतर है? तो इसका उत्तर है, भारतीय मूल की वनस्पति को देशज वनस्पति कहा जाता है, जबकि विदेशी मूल की वनस्पति को विदेशज वनस्पति कहा जाता है। उसके बाद प्रश्न दो है, सुंदरी वृक्ष का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है? तो इसका उत्तर है, सुंदरी वृक्ष का संबंध मैंग्रोव वनस्पति से है। आपने पढ़ा भी है, worksheet में मैंने पढ़ाया है कि मैंग्रोव वनस्पति सुंदरबन डेल्टा में के क्षेत्र में मिलता है और वहाँ सुंदरी वृक्ष की प्रधानता होती है। तो इस तरह से सुंदरी वृक्ष का संबंध मैंग्रोव वनस्पति से है।
प्रश्न तीन है, मरुस्थलीय वनस्पति की मुख्य विशेषता क्या है? तो इसका उत्तर है, मरुस्थलीय वनस्पति में मुख्य तौर पर कटीली झाड़ियां तथा कटीले पेड़ पाए जाते हैं, जिनकी जड़ें लंबी तथा पत्ते छोटे होते हैं। और प्रश्न चार है, नंदा देवी जीवमंडल नीचे कौन से राज्य में स्थित है? तो इसका उत्तर है, यह उत्तराखंड में स्थित है। प्रश्न पाँच है, भारत के किस राज्य में वनों का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो भारत के मध्य प्रदेश राज्य में वनों का क्षेत्रफल सर्वाधिक है। और अगर वनों के प्रतिशत की बात की जाए तब वहाँ अरुणाचल प्रदेश आ जाएगा, लेकिन अगर वनों का क्षेत्रफल पूछे तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वनों का है। उसके बाद प्रश्न छह है कि दिए गए अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो भारत में जीवों की लगभग कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो इसका उत्तर है, भारत में जीवों की लगभग नब्बे हजार प्रजातियां पाई जाती हैं। उसके बाद प्रश्न दो है, भारत में विश्व में पाए जाने वाले पक्षियों की लगभग कितने प्रतिशत प्रजातियां पाई जाती हैं? तो इसका उत्तर है लगभग तेरह प्रतिशत। उसके बाद तीसरा प्रश्न है कि भारत जीव प्रजातियों के मामले में बहुत समृद्ध है, इस कथन के पक्ष में तर्क दीजिए। तो इसका उत्तर है, भारत में जीवों की लगभग नब्बे हजार प्रजातियां, पक्षियों की दो हजार से अधिक प्रजातियां, मछलियों की दो हजार पाँच सौ छियालीस प्रजातियां पाई जाती हैं। इसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि भारत जीव प्रजातियों के मामले में बहुत समृद्ध है और भारत में मछलियों की बहुत प्रजातियां मिलती हैं। इसके क्या लाभ हैं? तो इसका उत्तर है, जैव विविधता में बढ़ोतरी होती है, तटीय इलाकों में यह भोजन के महत्वपूर्ण भाग हैं और विभिन्न प्रकार की मछलियों का उपयोग चिकित्सा में भी किया जाता है। उसके बाद प्रश्न सात है, सदाबहार वन पर्णपाती वनों में कोई तीन अंतर बताइए। मतलब सदाबहार वन और, और पर्णपाती वनों में कोई तीन अंतर बताइए। तो सदाबहार वन सदा हरे भरे रहते हैं, जबकि पर्णपाती, पर्णपाती का मतलब होता है पर्ण मतलब पत्ता और पाती मतलब गिराने वाला, पत्तों को गिराने वाला। तो पर्णपाती वन शुष्क मौसम में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। सदाबहार वन के पेड़ों की ऊंचाई लगभग 60 मीटर से अधिक होती है, जबकि पर्णपाती वनों के पेड़ों की ऊंचाई लगभग 45 मीटर होती है। सदाबहार वन उन इलाकों में पाए जाते हैं जहां औसत वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है, जबकि पर्णपाती वनों के इलाकों में औसत वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से कम होती है।
उसके बाद प्रश्न आठ है कि भारत में पादपों तथा जीवों का वितरण किन तत्वों द्वारा निर्धारित होती है, होता है। तो इसका उत्तर है तापमान, वर्षा, मिट्टी, स्थलाकृति और ऊंचाई। इन सभी तथ्यों द्वारा यहाँ जो है जीवों का वितरण निर्धारित होता है, क्योंकि अगर तापमान बहुत कम रहेगा तो वहाँ पादप नहीं होंगे, जीव भी नहीं होंगे। जहाँ वर्षा ज़्यादा होगी वहाँ पौधे ज़्यादा होंगे। मिट्टी, अगर मिट्टी उपजाऊ है तो उस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा मनुष्य रहेंगे या जीव जंतु भी रहेंगे। स्थलाकृति कैसी है, रहने लायक है कि नहीं, और ऊंचाई, बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर जब ठंड ज़्यादा पड़ती है तो उस क्षेत्र में लोग या वनस्पति या जीव जंतु नहीं रहते हैं। इसके बाद प्रश्न नौ है, सोचकर वनों के कोई पांच अप्रत्यक्ष लाभ को लिखिए। तो वन के लाभ तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन पांच लाभ लिखने हैं। तो सबसे पहला लाभ है मृदा अपरदन पर रोक। पेड़ों की जड़ें मृदा को पकड़े रखती हैं तथा मृदा अपरदन पर नियंत्रण करती हैं। अपरदन का मतलब क्या होता है? अपरदन का मतलब होता है मिट्टी का कट कर एक जगह से दूसरी जगह बह जाना। तो अगर पेड़ के जड़ होते हैं तो उनको ये चारों तरफ से पकड़े रहते हैं, जिससे मिट्टियां कटकर बह नहीं पाती हैं और वहाँ मिट्टी का कटाव रुक जाता है, जिससे मृदा अपरदन नियंत्रित होता है। और बाढ़ की रोकथाम, पेड़ों की जड़ें न केवल पानी को रोकती हैं बल्कि मिट्टी की पकड़ भी बनाए रखती है, जिससे बाढ़ को रोकने में सहायता मिलती है। तो पेड़ की जड़ें ये भी करती हैं, मतलब कि जब वो बहुत घनी रहेंगी तो उधर से बाढ़ वगैरह के पानी जो है क्रॉस नहीं कर पाएंगे और इस तरह से इसके बाद वाले क्षेत्र बच जाते हैं। और मरुस्थलों के प्रसार पर रोक, वन रेतीली मिट्टी को आगे नहीं बढ़ने देती तथा मरुस्थल के प्रसार रुक जाते हैं। उसके बाद जलवायु पर प्रभाव, वन प्रदूषण पर नियंत्रण रखते हैं तथा वर्षा लाने में भी सहायक है और मिट्टी की उर्वरता में बढ़ोतरी। वनों की पत्तों इत्यादि से मिट्टी में जीवांश की मात्रा में वृद्धि होती है, मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा बढ़ती है, जिससे मिट्टी और अधिक उपजाऊ बनती है। और उसके बाद है भारत में पर्वतीय वनस्पति की विशेषताएं और क्षेत्र लिखिए। तो उत्तर है हिमालय पर्वत की ऊंचाई पर जाने पर अलग-अलग जलवायु वाले वन मिलते हैं जो इस प्रकार हैं। सबसे पहले है 1500 मीटर की ऊंचाई तक सदाबहार और पतझड़ वाले वन मिश्रित रूप में पाए जाते हैं। उसके बाद 1500 मीटर से 2500 मीटर की ऊंचाई तक शीतोष्ण चौड़ी पत्ती वाले वन पाए जाते हैं। इसके अंतर्गत मुख्य रूप से देवदार, ओक, वर्च और मैपिल नामक वृक्ष पाए जाते हैं।
फिर 2500 मीटर से 4500 मीटर की ऊंचाई तक कोणधारी वन पाए जाते हैं। इसके प्रमुख वृक्ष हैं चीड़, सनोवर और ब्लू पाइन। कोणधारी वृक्ष ऐसे होते हैं। और आप मैदानी भागों में जो वृक्ष देखे हैं वो कैसे होते हैं? मैदानी भागों के वृक्ष ऐसे होते हैं, इस तरह के, और कोणधारी वृक्ष ऐसे होते हैं। समझ गए? तो अब चलिए, अब है 4500 मीटर से 4800 मीटर की ऊंचाई तक। टुंड्रा वनस्पति बर्फीले क्षेत्रों में उगने वाली घास है। इसमें कई घास और लाइकेन आदि शामिल है। उसके बाद 4000 मीटर से अधिक ऊंचाई पर, इसके ऊपर जाने पर वनस्पतियां नहीं पाई जाती हैं, क्योंकि 4000 मीटर से के ऊपर संपूर्ण क्षेत्र बर्फीला है और वहां कोई वनस्पति नहीं उगती है। तो बच्चों, यह थी हमारी आज की worksheet. और worksheet कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.